नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Musical Billionaire पे। मैं हूं सुमन सरकार, एक Professional GUITARIST। तो गाइज आज हम लोग बात करेंगे D U B A honours in Music के फॉर्म के बारे में गाइज, कि उसका फॉर्म जो है कैसे फिलअप करें, पूरा ए टू जेड गाइज मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। और गाइज इस फॉर्म को भरने में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन्स आ रहे हैं, स्टूडेंट जो है हमें फ़ोन कर करके पूछ रहे हैं कि ऐसे होगा कैसे होगा। तो गाइज मैं फाइनली सोचा कि एक वीडियो क्यों ना बना दूं ताकि उन लोगों को हेल्प मिले। तो गाइज ये रहा आप लोग के लिए D U B honours in Music form procedure. तो गाइज चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइज आप लोग को जाना होगा क्रोम या गूगल पे और टाइप करना होगा D U dot A C dot in. इसको एंटर करने के बाद गाइज कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो गाइज आप जैसे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है होम यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली, तो यहाँ पे क्लिक कीजिए गाइज। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइज इस तरह का कुछ इंटरफेस आएगा। एडमिशन पे क्लिक करना है आपको, एडमिशन्स 2020। इसको क्लिक करने के बाद आएगा गाइज आपका यूजी एडमिशन पोर्टल 2020 और यहाँ पे काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन दिए हुए हैं, अगर आप पढ़ने की इच्छुक है तो पढ़ सकते हैं। तो हम लोग क्लिक करते हैं यूजी एडमिशन पोर्टल 2020 पे। तो यूजी पोर्टल पे क्लिक करने के बाद गाइज कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। स्टार्ट डेट जो था गाइज वो 20 जून 2020 और क्लोजिंग डेट जो एप्लीकेशन फॉर्म का है गाइज वो 18 जुलाई तक है लास्ट डेट। और यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दिए हुए हैं गाइज, आप इसको कई बार पढ़ लीजिए, दो तीन बार पढ़ लीजिए, क्योंकि इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो फिर इसके आगे गाइज अगर आप लॉगिन किए हुए हैं तो सीधा लॉगिन पे क्लिक करें। अगर आप न्यू है, न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर रहे हैं तो न्यू पे क्लिक कर सकते हैं आप। न्यू पे क्लिक करने के बाद कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यहाँ पे गाइज आएंगे, इसको आप पढ़ लीजिए, दो तीन बार पढ़ लीजिए। फिर यहाँ पे गाइज आपका registration for the admission to the UG course 2020। तो गाइज यहाँ पे देखिए आपको लॉगिन करने के लिए ये सब इन्फॉर्मेशन डालना होगा। और यहाँ पे बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग को बता दूँ गाइज, जो भी ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर से आप लॉगिन कर रहे हैं गाइज, उस ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर और जो ईमेल आईडी का पासवर्ड है, इन चीज़ों को गाइज आप दो तीन जगह लिख लीजिए, कई बार याद कर लीजिए, क्योंकि ये तीनों के बगैर गाइज आपका जो एडमिशन है वो बहुत कठिन होगा, क्योंकि इन्हीं तीनों पे गाइज एडमिट कार्ड का, काउंसलिंग का, इम्पोर्टेंट जो अनाउंसमेंट होते हैं गाइज, इसी ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर पे मैसेज आते रहते हैं। तो इन दोनों चीज़ को आपको बहुत ही संभाल के और याद करके और दो तीन जगह रखना है गाइज, क्योंकि आप जब Delhi University में जाएंगे कॉलेज के अंदर तो गाइज सबसे पहले आपको कॉलेज का फॉर्म निकालना होगा, जो कि ईमेल आईडी और पासवर्ड से ही होता है। तो गाइज यहाँ पे इंफॉर्मेशन भरने के बाद टेक्स्ट भरिए, फिर रजिस्टर पे करिए। तो मैंने पहले से रजिस्टर किया हुआ है, तो मैं जाऊंगा पीछे।
तो यहाँ पे गाइस देखिए मैंने पहले से रजिस्टर किया हुआ है, तो बस मेरे को टेक्स्ट टाइप करना है। तो जो तो जैसे ही गाइज आप लॉगिन पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आता है, जिसमें गाइज ये सारे कैटेगरी है, ये सब आपको फिल करना होगा। तो गाइज सबसे पहला कैटेगरी जो है वो पर्सनल का है गाइज। तो पर्सनल में आपको अपना पर्सनल डिटेल भरना होगा गाइज, जिसमें मैंने यहाँ पे भरा हुआ है सुमन, फिर then Sarkar, then male, then the active email address, फिर अल्टरनेटिव ईमेल एड्रेस, फिर जो गाइस फ़ोन नंबर आपको डालना होगा, एक्टिव फ़ोन नंबर जो आपके पास हमेशा रहता हो, फिर अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर ना भूले गाइस, अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर डालना एकदम अनिवार्य है। यहाँ पे एप्लीकेंट्स आधार कार्ड नंबर आप भरिए, फिर यहाँ पे जो स्टेट है वो भर दीजिए जहाँ पे आप रह रहे हैं। फिर यहाँ पे गाइस आपको फैमिली डिटेल्स भरना होगा, जैसे मैंने यहाँ पे भरी हुई है मदर का नाम से Renu Sarkar, then here guys number दिया हुआ है उनका, तो इसी तरह फादर का भी भर देना है गाइस। उसके बाद गाइस वार्ड कोटा डिटेल्स है, यहाँ पे अगर आप Delhi University के किसी वार्ड से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे वार्ड भर दीजिए। देखिए मैंने यहाँ पे वार्ड में मेरा कोई बिलोंग नहीं करता है तो मैंने नॉट एप्लीकेबल लिख के रखा है। इसके बाद गाइस जो है अदर कैटेगरी आता है, अदर कैटेगरी कोटा, जिस अगर कोई पर्सन डिसेबल है तो वो यहाँ पे वो आ, उसका डिटेल भर सकते हैं। और कश्मीरी माइग्रेंट कैटेगरी, यहाँ पे children widow arm force personnel, यहाँ पे गाइस जिसमें आप बिलोंग करते हैं उसको आप डाल सकते हैं, नहीं तो नॉट एप्लीकेबल डालिए अगर आप बिलोंग नहीं करते हैं उस चीज़ से। यहाँ पे गाइस कॉरेस्पॉन्डिंग एड्रेस लिखा हुआ है तो एड्रेस यहाँ पे लिखिए। और यहाँ पे परमानेंट एड्रेस, अगर आपका करस्पॉन्डिंग और परमानेंट एड्रेस मैच करता है तो click if same as corresponding address. तो इसके नीचे गाइस आएगा आपका बैंक डिटेल ऑफ रिफंड। तो गाइस अगर आपका किसी भी तरह से एडमिशन के दौरान कुछ भी होता है जिसमें आपको पैसा रिफंड आने वाला रहता है तो गाइस इसी बैंक नंबर से आएगा। तो इस डिटेल को बहुत ही सावधानी पूर्वक आप लोग भर सकते हैं। तो उसके बाद करेंगे हम लोग सबमिट। सबमिट करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलता है गाइस, जिसमें आपको प्रीव्यू करने के लिए सारी चीज़ें दिया रहता है कि आप एक बार चेक कर ले कि आपने सारी चीज़ें सही भरा है कि नहीं। उसके बाद आपको करना होगा गाइस नेक्स्ट। जब आप नेक्स्ट करेंगे गाइस तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो इसको भरने से पहले गाइस सबसे पहले आप इस चीज़ को पढ़ ले अच्छे से, बिना पढ़े गाइस एकदम आगे ना बढ़े, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए ताकि आपको आगे हेल्प मिल सके। तो नीचे करेंगे गाइस यहाँ पे एग्जामिनेशन डिटेल्स लिखा हुआ है गाइस। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे बोर्ड ऑफ एजुकेशन लिखा है, तो मेरा जो सेंट्रल बोर्ड का एजुकेशन था गाइस तो मैंने वहाँ पे central board of secondary education लिखा है। सीबीएसई मेरा था तो इसमें मैंने सीबीएसई डाला है। तो रिजल्ट स्टेटस डालना है गाइस, अगर आप पास है तो पास डालिए, नहीं तो अवेटेड है तो अवेटेड डालिए। यहाँ पे गाइस ट्वेल्थ क्लास का जो बोर्ड रोल नंबर है वो गाइस आपको डालना होगा, ईयर ऑफ पासिंग है गाइस वो डालिए आप। फिर उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पे लिखा है subjects taken in the board examination. तो गाइस यहाँ पे subject name as in your marksheet, जो भी आपके मार्कशीट में सब्जेक्ट्स दिया हुआ है गाइस उसका जो है उसके आगे आपको नंबर डालना है। जो भी गाइस आपके मार्कशीट में सब्जेक्ट दिया हुआ है उसके सब्जेक्ट्स के आगे गाइस आपको डालना होगा उसके नंबर्स। तो सबसे पहले यहाँ देखिए guys maximum theory marks of the English तो इसमें थ्योरी मार्क्स इंग्लिश का तो गाइस हंड्रेड मार्क्स था तो मैंने हंड्रेड लिखा है वहाँ पे। Theory marks obtained by the student hundred में से मैंने सेवेंटी एट पाया था तो सेवेंटी एट लिखा है मैंने यहाँ पे। Maximum practical marks of the board, तो गाइज यहाँ पे प्रैक्टिकल हुआ नहीं था इंग्लिश में तो मैंने जीरो डाला है। तो practical marks obtained by the student तो जीरो, जब यहाँ पे प्रैक्टिकल हुआ ही नहीं था तो मैंने मार्क्स भी नहीं पाए थे। Total maximum total maximum subjects marks of the board, तो गाइस में हंड्रेड मार्क्स का इंग्लिश था तो मैंने हंड्रेड डाला है, उसमें से मैंने पाया था सेवेंटी एट, तो मैंने यहाँ सेवेंटी एट डाला है। तो इसी तरह गाइस आपको अदर जो सब्जेक्ट्स आपके थे उसको इसी तरह फिल करना है। यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन कुछ देना है गाइस। यहाँ पे name of the school last attendance, तो यहाँ पे इंटरनेशनल हिंदी स्कूल मैंने पढ़ा था तो वहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। Type of school guys private था ये। स्कूल लोकेशन तो गाइस अगर अगर आपका एनसीटी दिल्ली में तो एनसीटी डालिए, नहीं तो अदर डालिए। मीडियम ऑफ स्टडी इंग्लिश, तो ये सब डाल दीजिए गाइस। और यहाँ पे कुछ लिखा है have you studied any of this language, अगर आप इन लैंग्वेज में से कोई पढ़ें तो गाइस इसमें एस कीजिए, नहीं तो नो कीजिए। तो इसको करेंगे हम लोग सबमिट। सबमिट करने के बाद गाइस फिर प्रीव्यू पेज खुलता है। अगर आपने कुछ सही किया है गलत किया उसको जाँच सकते हैं। फिर उसके बाद करना है आपको नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलता है गाइस। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए कुछ इन्फॉर्मेशन दिए हुए हैं गाइस। तो इन इन्फॉर्मेशन को आपको एक बार, दो बार, तीन बार पढ़ लेना है अच्छे से। इसको पढ़ने के बाद गाइस आपको यहाँ पे इस तरह का कुछ लिखा मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए गाइस ये सब कोर्सेज है जो कि Delhi University प्रोवाइड करता है अपने कॉलेजेस में। तो सबसे पहले गाइस ये देखिए क्या लिखा हुआ है। ये गाइस जो कुछ अदर कोर्सेज है तो उनको आपको नहीं कुछ छेड़ना है, नो नो कर देना है। ये कुछ अदर कोर्सेज है गाइस, क्योंकि आप Music से अप्लाई कर रहे हैं तो इनसे कोई आपका मतलब नहीं है, तो इस पर नो नो कर सकते हैं। तो आइए गाइस हम लोग मेन कंटेंट पे जाते हैं। मेन कंटेंट देखिए गाइस यहाँ पे लिखा हुआ है B A honours in music. तो यहाँ पे एंट्रेंस जो फी है वो गाइस सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपी है। तो इसके आगे देखिए यहाँ पे guys B honours Hindustani music, तो मेरे को हिंदुस्तानी Music करना था गाइस, तो इसमें मैंने ऐस किया है। और इसमें एक चीज़ और कन्फ्यूजन है कि गाइस कि ये अदर कोर्स के लिए क्या है। तो इसमें क्या है गाइस आप जितना चाहे उतना कोर्स टिक कर सकते हैं, इसका कोई एडिशनल फीस नहीं है। मान लीजिए आपका हिंदुस्तानी Music में नहीं हुआ गाइस, आप अदर चीज़ में भी इंटरेस्टेड है तो गाइस उन सबको भी आप टिक कर सकते हैं। अगर इंटरेस्टेड नहीं है फिर भी टिक कीजिए गाइस। यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस, अगर मान लीजिए आपका हिंदुस्तानी क्लासिकल Singing में नहीं हुआ तो यहाँ पे है गाइस, एक कहाँ गया भाई, यहाँ पे गाइस देखिए कर्नाटक Music से है, वोकल कर सकते हैं आप कर्नाटक Music से, तो मैंने यस किया था। तो गिटार में भी आप यस कर सकते हैं। मान लीजिए कि आपका किसी भी तरह हिंदुस्तानी वोकल में नहीं हुआ गाइस, तो आप इन सब कोर्स को टिक लगाए रहेंगे तो आपको हेल्प करेगी। आप इन सब कोर्स में से भी कर सकते हैं जो कि एक सेकेंडरी एजुकेशन है। अब यहाँ चलिए गाइस अब इस ऑप्शन के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, recommended institute for BA honours music. मतलब गाइस वो लोग जानना चाहते हैं कि आप Diploma कहाँ से किए हैं, क्या आप किसी वेल नोन गुरु से सीखे हैं या किसी इंस्टीट्यूट में सीखे हैं। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो उसमें कई सारा ऑप्शन दिया रहेगा, जैसे भातखंडे संगीत विद्यापीठ, गंधर्व महाविश्वविद्यालय मंडल, इसमें से कई सारा ऑप्शन है गाइस। अगर आप मेनली पर्टिकुलरली किसी इंस्टीट्यूट से या किसी ऑर्गेनाइजेशन से Diploma की डिग्री किए हुए हैं तो आप इसमें से जो भी आपका है उसको चूज़ कर सकते हैं। और अगर मान लीजिए आप ट्वेल्व में Music पढ़े हैं, इलेवन और ट्वेल्व, तो गाइस आपको सबसे नीचे वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, रिकमेंडेशन लेटर फ्रॉम गुरु। तो मान लीजिए अगर आप किसी इंस्टीट्यूट या किसी यूनिवर्सिटी से Diploma किए हुए हैं, अगर इसमें ऑप्शन नहीं मिलता है तो गाइस सबसे नीचे वाला ऑप्शन आपको क्लिक करना है जो कि है रिकमेंडेशन लेटर फ्रॉम गुरु। इसमें क्लिक कर देंगे तो गाइस आपका काम हो जाएगा। और जब आप एडमिशन लेने जाएंगे तो आपका अगर ट्वेल्व में है तो हो जाएगा, नहीं तो जो Diploma का सर्टिफिकेट है वो आपको देना होगा, तब आपका एडमिशन हो जाएगा। यहाँ पे गाइस देखिए, यहाँ पे लिखा है कुछ इन्फॉर्मेशन दूसरे कोर्स के बारे में, तो उसको आपको नो कर देना है। नो करने के बाद देखिए यहाँ पे guys entrance test centre preference दिया हुआ है, तो आपको यहाँ पे सेंटर चूज करना है कि आप सबसे जो पास की जगह पे रहते हैं उसको गाइस आपको सिलेक्ट कर देना है। तो यहाँ सबमिट करेंगे हम लोग। सबमिट करने के बाद फिर से गाइस प्रीव्यू पे जाता है, तो आपको इस, इसको अच्छे से एक बार चेक कर लीजिए। चेक करने के बाद गाइस आपको करना है नेक्स्ट। देखिए गाइस ये स्पोर्ट ई सी ए अप ये सब वगैरह दिया है गाइस, इन सबसे आपको कोई मतलब नहीं है क्योंकि आप Music से फॉर्म भर रहे हैं, तो इसको नेक्स्ट करते जाएंगे हम लोग। नेक्स्ट करने के बाद गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है अपलोड्स में। अपलोड्स में गाइस आपको देखिए क्या क्या अपलोड करना है। Upload section for personal details, guys इसमें सबसे पहले आपको अपलोड करना होगा upload applicants photo, passport size only, minimum size दस के बी, मैक्सिमम साइज फिफ्टी के बी। तो एक्सेप्टेड फॉर्मेट गाइस इसमें दिया हुआ है। इसी तरह आप सब देख सकते हैं, नीचे भी दिया है गाइस आपको सिग्नेचर है अपलोड करना होगा, टेंथ क्लास का मार्कशीट, ट्वेल्थ क्लास का मार्कशीट अगर है तो अपलोड करना होगा। तो फिर गाइस इसमें देखिए इस पर प्रीव्यू है, प्रीव्यू पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, नहीं हो रहा है क्योंकि क्योंकि मैंने अपलोड नहीं किया हुआ गाइस। जब आप अपलोड कर दोगे तो प्रीव्यू का ऑप्शन आएगा, तो पूरा फॉर्म को एक साथ दिखा देगा वो। उसके बाद गाइस फाइनल सबमिशन जो है आपका आएगा, जिसमें आप फीस सबमिट करोगे, और शायद जो सेवन मिनट का वीडियो है गाइस वो भी इसी में हो। मैं श्योर हूँ गाइस कि ये इसी में होगा, फाइनल सबमिशन होगा, जो कि आपको सेवन मिनट का वीडियो जो है अपलोड करना है। तो आप लोग फाइनल सबमिशन में जाके देख सकते हैं, जो सेवन मिनट का वीडियो था जो Delhi University का जो यूट्यूब पे अपलोड करके उसको अनलिस्ट करके Delhi University के फॉर्म में अटैच करना था, शायद वो फाइनल सबमिशन में ही होगा इस। तो आप इस तरह चेक कर लीजिए। तो गाइस ये रहा पूरा procedure Delhi University B honours in Music का जो फॉर्म भरने का प्रोसीजर था। तो गाइस कैसा लगा आपको ये वीडियो जरूर कमेंट में बताएं, और इस वीडियो को गाइस ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि गाइस Music से रिलेटेड जो कंटेंट है वो यूट्यूब पे बहुत कम है, खासकर इस तरह यूनिवर्सिटी से रिलेटेड। तो गाइस तो इसको शेयर करें जितना से जितना हो, तो ताकि ताकि अदर जो स्टूडेंट कन्फ्यूजन में है, प्रॉब्लम में है, उन लोग को कोई प्रॉब्लम ना हो। धन्यवाद।